नमस्कार दोस्तों, Passion Gardening में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, फरवरी का महीना बीतने वाला है और मार्च का महीना आने वाला है, यानी कि सर्दियाँ बीतने वाली है और गर्मी आने वाली है। तो गर्मी जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे ये जो सीजनल फ्लावर हैं ये धीरे धीरे अपना समय पूरा करके सूख जाएंगे। मतलब कुछ तो रहेंगे अप्रैल तक, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो इसी मार्च पंद्रह मार्च तक आते आते वो उनकी लाइफ साइकिल ख़त्म हो जाएगी और वो सूख जाएंगे। तो ऐसे में हम सभी गार्डनर दोस्त को ये चिंता हो जाती है कि अब कौन सा प्लांट लगाएं जो कि बहुत तेज़ गर्मी में भी सर्वाइव कर जाए, यानी कि ऐसे तेज़ तेज़ गर्मी में ऐसे प्लांट हम लगा सकें जो कि पूरी हरियाली फैलाए रखें और जिनमें हमें बहुत ज़्यादा केयर करने की भी ज़रूरत नहीं पड़े। तो आज की वीडियो में मैं यही शेयर करने वाली हूँ कि कौन से ऐसे प्लांट हैं जिन्हें हम बिना केयर के और तपती धूप में भी रख दें तो हमारे garden में वो हरियाली फैलाए रहें। तो चलिए आइए देखते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मेरी चॉइस में नंबर वन पर है ये अरेका पाम। वैसे तो पाम की सारी वैरायटी बहुत अच्छी होती है, सारी वैरायटी इतने हार्डी होते हैं कि आपको उन्हें कुछ भी केयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन उसमें से अरेका पाम जो है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है क्योंकि सबसे ज़्यादा ग्रीनरी फैलाता है और इनके पौधे बहुत ही ज़्यादा घने हो जाते हैं। एक प्लांट से आप कई सारे प्लांट एक साल में ही बना सकते हैं और नर्सरी में जाएं इन्हें लेने के लिए तो आपको 80 से लेकर के 120 तक में या 100 में आपको एक प्लांट मिल जाता है। और बस एक साल के भीतर भीतर आप देखेंगे कि इनमें बहुत सारे नए नए ब्रांचेस निकलने लगते हैं, नीचे से बेबी प्लांट निकल आते हैं, तो उन्हें डिवाइड करके आप कई सारे प्लांट बना सकते हैं। इन्हें आप तपती गर्मी में धूप में भी छोड़ देंगे तो भी ये ऐसे ही हरा भरा रहेगा। बस कभी-कभी होता है कि थोड़ी-थोड़ी पत्तियां इनकी हल्की सी पीली हो जाती हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा इन्हें न तो पानी की ज़रूरत होती है और न ही बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होती है। ये इनके स्टेम देखिए कितने हार्ड हैं, इसलिए पानी नहीं भी आप देते हैं दो चार दिन बहुत तेज़ गर्मी में भी तो भी ये बहुत अच्छे से सर्वाइव कर सकते हैं। और बरसात आने पर आप इन्हें डिवाइड करके कई सारे प्लांट बना लीजिए। तो सबसे पहला नंबर ये है, इसे आप कई सारी वैरायटी इनकी होती है, मेरे पास तो और भी सारी वैरायटी जो है मैं आगे आप लोगों को दिखलाऊंगी। तो ये वैरायटी जो है आप ज़रूर लगाइए दोस्तों, ताकि आपके garden में ये हरा भरा बना रहे। अब दूसरी वैरायटी है, ये है song of India. Song of India की कई सारी ड्रेसिना की कई सारी वैरायटी होती है, जिसमें से सॉन्ग ऑफ इंडिया सबसे सेकंड नंबर पे मेरे चॉइस में है, क्योंकि एक तो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है, इनके पत्ते बहुत ही वेरीगेटेड होते हैं, बहुत ही मोटे होते हैं और बहुत ही ज़्यादा फ्लेशी होते हैं। आपको दिख रहा होगा कि ये कितने ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे हैं। और पूरे दोपहरी में हम इन्हें धूप में रख देते हैं तो इसे कोई भी दिक्कत नहीं होती और लगातार ये ऐसे ही बढ़ते रहते हैं। इनकी कटिंग करके बरसात के समय में, फरवरी के समय में आप इनकी कटिंग करके कई सारे प्लांट बना सकते हैं। और जितना इनकी कटिंग करेंगे कटिंग करेंगे उतना ही ज़्यादा ये बुशी होता रहेगा। नर्सरी में जाएँ तो पचास रुपये से लेकर के सौ रुपये तक की इसकी कीमत होती है। छोटे प्लांट है तो चालीस पचास में आपको मिल जाता है। और कई सारे कटिंग करके मैंने इसके कई सारे प्लांट बना रखे हैं।
आप भी इनके कई सारे प्लांट बना सकते हैं। बहुत ही ईजीली इनके जो कटिंग है वो ग्रो हो जाते हैं और देखने में ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं। इन्हें भी बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ना ही बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ती है। आप साल में एक बार फर्टिलाइज़र देंगे, उसी से ये बहुत अच्छे से चलते रहेंगे। ड्रेसिना की जो दूसरी वेराइटी देखिए, दो तीन वेराइटी मैं आपको दिखाऊँगी। ये वेराइटी थोड़ी सी नाजुक होती है तो ये धूप में थोड़े थोड़े पत्ते इनके जलने लगते हैं। इन्हें थोड़ा सा आपको हल्का शेड में रखना होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा केयर की इन्हें भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। ऐसा नहीं है कि हर समय इन्हें फर्टिलाइज़र देना है, इन्हें पानी देना है, ऐसा भी, ऐसी भी बात नहीं। और बहुत सारे बेबी प्लांट निकलते हैं जिससे आप इन्हें डिवाइड करके बहुत सारे प्लांट बना लेते हैं। देखिए, ये भी ड्रेसिना की एक वेराइटी है। तो इस तरह से ड्रेसिना भी बहुत ही अच्छा प्लांट होता है। आप इन्हें लाएँ और बहुत आराम से लगाकर बिल्कुल निश्चिंत हो जाए, आपको किसी चीज़ की फिर उसको टेंशन नहीं रहेगी। उसके बाद नेक्स्ट वेराइटी जो मेरी चॉइस पे है वो है बोगनवेलिया। बोगनवेलिया में तो इतने फूल आते हैं कि आपको फूल देख देख कर ही खुशी होती रहेगी और लगातार धूप में पड़े रहेंगे। जितनी तेज़ गर्मी होगी उतना ज़्यादा इस पर फूल आएगा। आप देख रहे हैं कि मेरे जो ये सफ़ेद वाले बोगनवेलिया हैं, पत्ता एक भी नहीं दिख रहा है, लेकिन फूल ही फूल भरे हुए हैं। उसी तरह से पिंक वाले में भी पत्ते नहीं हैं, लेकिन फूल हैं। तो मेरे पास चार वेराइटी है। ऑरेंज में दो कलर के हैं, लाइट और डार्क ऑरेंज, पिंक है और वाइट है। और ये चारों मेरे ऐसे ही धूप में टेरेस पर पड़े रहते हैं और साल में एक बार मैं इन्हें फर्टिलाइज़र देती हूँ, पानी भी मैं दो तीन दिन के बाद देती हूँ। तो तेज़ गर्मी को भी ये बर्दाश्त कर लेते हैं। बहुत तेज़ गर्मी होती है तो आपको डेली पानी डालना होगा, लेकिन फर्टिलाइज़र की इन्हें बहुत नीड नहीं होती है, तो आराम से आप इन्हें लगाएं। मैंने तो अभी रिपोर्ट किया इसलिए मैं थोड़ा सा इन्हें शेड में करके रखी हूँ, लेकिन बस दो चार दिन के बाद मैं इन्हें पूरी खुली धूप में रख दूँगी और सालों भर ये खिलते रहेंगे। तो ये ऐसा प्लांट है जो कि आपको बिल्कुल निश्चिंत होकर आप लगा सकते हैं, आपको कोई टेंशन नहीं होगी और ये पूरे गर्मी भर आपको फूल देते रहेंगे, इनकी पत्तियाँ हरी हरी दिखेंगी, तो ये प्लांट भी आप लगा सकते हैं। देखिए ड्रेसेना की ये वैरायटी भी बहुत ही ग्रीनरी ग्रीनरी फैलाती है और ये भी लगातार धूप में आपको दिख रहा होगा कि धूप में ही है और लगातार धूप में पड़े रहते हैं, ऐसे ही बढ़ते रहते हैं। आप इन्हें बुशी करने के लिए छोटा भी रख सकते हैं, तो आप इनकी कटिंग करते रहिए, कटिंग भी लग जाएगी और ये बहुत घने भी होते रहेंगे, तो ये भी बहुत ही अच्छे होते हैं। इन्हें भी किसी तरह की कोई बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये भी बहुत ज़्यादा ईजी टू ग्रो है। उसके बाद नेक्स्ट वेराइटी है यूफोरबिया मिली। यूफोरबिया मिली तो समझिए कि ये इतना अच्छा प्लांट है कि आप एक बार लगा करके आप इन्हें छोड़ देंगे, ज़रा सा भी फर्टिलाइज़र नहीं देंगे तो भी ये ऐसे ही बिल्कुल रेड फूल में या फिर पिंक में ये खिलते रहेंगे। कई सारी इनकी भी वैरायटी होती है, मतलब छोटे वाले और बड़े वाले दोनों तरह की वैरायटी है। मेरे पास तो ये बड़े वाले यानी कि हाइब्रिड है, तो इसके फूल काफ़ी बड़े बड़े होते हैं, एक छोटी छोटे फूल भी होते हैं, आप उन्हें भी ला सकते हैं। और कलर में भी इनमें लाइट ग्रीन, लाइट येलो और पिंक कलर और साथ ही साथ ये रेड कलर, चार कलर के होते हैं। तो कोई सी भी वैरायटी आप लाकर लगा देंगे तो इन्हें बहुत ज़्यादा ना तो पानी की ज़रूरत होती है और ना ही खाद की ज़रूरत होती है। आप पानी नहीं देंगे, खाद नहीं देंगे तो भी ये पंद्रह दिन, बीस दिन बिना पानी के ही चल जाएगा, क्योंकि इनके जो स्टेम है तो काफ़ी मोटे होते हैं, फ्लेशी होते हैं, इनके अंदर पानी का बहुत ज़्यादा स्टोरेज होता है। तो ऐसे ही खिलते रहते हैं और कहा ही जाता है कि रेगिस्तानी पौधा है तो इन्हें बहुत ज़्यादा गर्मी से कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो आप इस प्लांट को भी लगा लें और बिल्कुल भूल जाएँ कि आपने प्लांट भी लगाया है और देखेंगे कि आपके garden में ये ऐसे ही खिलता रहेगा। और बहुत ही आसानी से आप इनकी कटिंग लगा सकते हैं। देखिए कटिंग लगी है और लगने के जैसे ही लग जाती है तो कुछ ही एक डेढ़ महीने के बाद ही इनमें फ्लावर्स आने शुरू हो जाते हैं और इनके फ्लावर्स बड़े ही खूबसूरत होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्लांट है जेड। जेड भी ऐसा ही प्लांट है, आपको दिख रहा होगा कि कितना ग्रीन दिख रहा है ये। एक छोटी सी कटिंग से आप बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं और साथ ही साथ ये कितना भी धूप होगा इनकी ऐसी ही ग्रीनरी बनी रहेगी। इन्हें भी ना तो खाद की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, ना ही बहुत ज़्यादा पानी की, क्योंकि इनके पत्ते बहुत ही मोटे मोटे होते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा पानी होता है। इनके स्टेम भी मोटे होते हैं जिसमें पानी का जमाव बहुत ज़्यादा होता है, तो इन्हें बहुत ज़्यादा पानी की नीड नहीं होती और ना ही बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की नीड होती है। और साथ ही साथ ये बहुत ही शुभ माने जाते हैं, मतलब इन्हें घर में रखना बहुत ही शुभ होता है। और ये एयर प्यूरीफायर भी होते हैं और इन्हें जैसा चाहे वैसे शेप में आप डाल सकते हैं। मैंने तो इसके कई सारे बोनसाई बना रखे हैं, टोपियरी बना रखी है, बास्केट बना रखी है और, और टावर भी बना रखा है। तो आप चाहें तो जैसे भी बना सकते हैं और इन्हें अपने घर में रख करके आप बिल्कुल खुश हो सकते हैं कि आपके घर में ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और बहुत ही ट्रेंड में है ये। ये तो सबसे बड़ी बहुत ही ट्रेंडी प्लांट है, तो आप इन्हें भी ला करके अपने घर में लगा सकते हैं दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट प्लांट है अडेनियम। अडेनियम भी काफ़ी ट्रेंड में है और ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। इनके जो कोडेक्स है, कोडेक्स का जो डिज़ाइन है उसी के कारण ये बहुत ही एस्थेटिक लुक देते हैं। तो ये भी भरी दोपहरी में आप रखे रहते हैं तो ये भी तो डेजर्ट रोज़ कहा जाता है इसे, यानी डेजर्ट में खिलने वाला रोज़। तो इसे भी आप रख सकते हो। और देखिए मेरे पास ये मदर प्लांट है और इससे मैंने पचासों प्लांट बना रखे हैं और जितने भी मेरे पास प्लांट हैं सभी के कोडेक्स इसी तरह से ब्यूटीफुल हो गए हैं। तो ये देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। आप इन्हें नर्सरी में लेने जाएंगे तो 100 से 120 तक में एक प्लांट आपको मिल जाएगा। उस एक प्लांट से, उसके फ्लावर से, सीड पॉट से आप कई सारे प्लांट बना सकते हैं। तो मैंने बहुत सारे प्लांट बना रखे हैं और देखिए हम लोगों ने बना रखे हैं और बहुत सारे प्लांट मेरे पास है जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और इनको भी बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र, मतलब ये बहुत वो नखरे वाले पौधे होते हैं ना, वैसे ये बिल्कुल भी नहीं है। तो बहुत ही आराम से लगा कर आप इन्हें छोड़ सकते हैं। इस तरह की इनकी सीड पॉड होती है जिसमें एक सीड पॉड में करीब करीब सौ बीज होते हैं, जिससे कि आप बहुत सारे पौधे बना सकते हैं। तो ये जब भी फूल खिलते हैं, फूल मुरझाते हैं तो उसके बाद ये सीड पॉड निकलता है। तो एक प्लांट से कई सारे प्लांट बना सकते हैं और बहुत ज़्यादा इन्हें देखभाल की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये देखिए मेरे पास तो कई सारे प्लांट हैं जिसे मैं थोड़ा सा जल्दी करके आपको दिखला देती हूँ, क्योंकि नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो इतने सारे प्लांट आप बना सकते हैं और पूरे खुली धूप में ये रखेंगे तो भी ये इतना ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा और परफॉर्म भी इतना ही अच्छा करेगा। जैसे जैसे धूप बढ़ेगी इनमें फ्लावर बहुत अच्छे से खिलते रहेंगे।
फिर है स्नेक प्लांट, इसे भी आप लगा सकते हैं और भी बहुत ही हार्डी होता है। आप इन्हें धूप में भी रख देंगे तो भी ये चलते रहेंगे, बहुत ही अच्छी वेराइटी के होते हैं और इनमें से भी कई सारे एक पौधा आप लाते हैं तो कई सारे इनके बेबी प्लांट निकल आते हैं, जिससे आप प्रोपोगेट करके अलग अलग प्लांट बना सकते हैं। तो ये ऐसी ही वेराइटी है जो कि और देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा एयर प्यूरीफायर होते हैं। इन्हें भी बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। उसके बाद देखिए ये फोनिक्स पाम है, ये भी धूप में चलने वाला बहुत ही अच्छा प्लांट है और लगातार इसे भी कहा जाता है कि बहुत ही शुभ प्लांट है। जब आप अपने घर से निकलते हैं तो दाहिनी तरफ़ इन्हें रखिए और एंटर करते समय बाएँ तरफ़ हो, तो इससे आपके लिए अच्छा है। उसके बाद नेक्स्ट प्लांट है ये देखिए शेफलेरा। शेफलेरा में भी धूप में रखा रहता है और धूप में भी बहुत अच्छी वेरिएशन इनके पत्तों में आता है और देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। इन्हें भी बहुत ज़्यादा न तो बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत होती है, न बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है। तो इस तरह से इस प्लांट को भी आप ला सकते हैं, अपने garden में जगह दे सकते हैं और जिससे कि आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत केयर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद है एस्पेरागस ग्रास। एस्पेरागस भी देखने में बहुत ही ज़्यादा ग्रीनरी फैलाता है और इसे भी इनके राइजोम से आप अलग अलग करके इनके कई सारे प्लांट बना सकते हैं और धूप में भी ये ऐसे ही चलता रहता है और देखने में देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। उसके बाद है ये बाँस का जो बैम्बू बैम्बू ट्री को भी आप ला सकते हैं, लगा सकते हैं, धूप में पड़े रहेंगे और ऐसे ही धीरे धीरे मल्टीप्लाई होते रहते हैं और पूरा आपका गमला भर जाएगा और देखने में बहुत ही सुंदर लगेंगे। जैसे ही अभी आता है वसंत का मौसम, इसमें नए नए शूट्स निकलने लगते हैं, आप इन्हें कटिंग करके इन्हें बहुत ही ज़्यादा घना बना सकते हैं। उसके बाद है ये स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट तो बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट होता है और सबसे ज़्यादा तो ये अच्छा लगता है ये हैंगिंग बास्केट में। देखिए कितने अच्छे फूल की तरह निकले हुए हैं, तो इसे भी आप लगा सकते हैं और एक प्लांट से कई सारे प्लांट बना सकते हैं। बस कुछ दिनों के बाद इनके रनर निकलने लगेंगे, रनर से आप उसे नया प्लांट बना सकते हैं। उसके बाद है ड्रेसिना फ्रेगरेंस। ड्रेसिना फ्रेगरेंस को भी आप लगातार धूप में रखेंगे, बहुत ही मोटी मोटी इनकी पत्तियां होती है और साथ ही साथ बहुत ही ग्लॉसी भी होती हैं, तो धूप में ही रखे रहेंगे और देखिए कितना अच्छा वेरिएशन है। ये मैं थोड़ी सी अच्छे से ले नहीं पाई हूँ, लेकिन बहुत ही ब्यूटीफुल होते हैं और अच्छे से लगे रहते हैं, तो इन्हें भी आप ला करके अपने घर में लगा सकते हैं। उसके बाद कुछ ऐसे प्लांट है जैसे बोट लिली है, वंडरिंग ज्यू है और साथ ही साथ पर्पल हर्ट। ये भी ऐसे ही पौधे हैं जिन्हें आप धूप में रख देते हैं तो धूप में आराम से चलते रहते हैं सालों भर, बल्कि सालों भर ये ग्रीन रहते हैं। और ट्रायंगुलर हर्ट है, ये भी धूप में रहते हैं, बस देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं और हैंगिंग प्लांट में आप इन्हें लगाएंगे तो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेंगे। तो इस तरह से ये कुछ प्लांट थे दोस्तों जिसे आप गर्मी में लगा करके धूप में रख सकते हैं, जो कि पूरे साल हरियाली फैलाता रहेगा। ये है टर्टल वाइन जो कि मैरून वाला है और इस तरह से ग्रीन वाले भी होते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, बाय। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक मेरे साथ बने रहें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। और हाँ, अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मुझे ज्वाइन कर लीजिए।
Thank you.
Thank you.